नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
रेलवे हेल्पलाइन नंबर एक सौ बयासी को किया गया एक सौ उनचालीस में विलय। रेलवे हेल्पलाइन नंबर एक सौ बयासी को एक सौ उनचालीस में विलय कर दिया गया है। बता दें, रांची रेल मंडल के वरीय वाणिज्य प्रबंधक अविनाश कुमार के मुताबिक रेल यात्री यात्रा के दौरान समस्या दुर्घटना होने पर दो नंबर एक सौ बयासी और रेलवे परिचालन की जानकारी साझा करने के लिए एक सौ उनचालीस डायल करते थे। अब दोनों नंबर को विलय कर एक सौ उनचालीस कर दिया गया है। बता दें, एक ही नंबर से यात्रियों की हर सुविधा समस्या का समाधान हो जाएगा। पूर्व में दो नंबर होने से यात्रियों में असमंजस की स्थिति रहती थी, परंतु रेल प्रशासन ने एक ही नंबर को जारी कर यात्रियों की समस्या का समाधान कर दिया है। झारखंड में मौसम का मिजाज दो दिन तक बदला बदला सा रहेगा। पूरे दिन भर बारिश तो नहीं होगी, परंतु सुबह या दोपहर बाद एक बार जरूर मूसलाधार बारिश होगी। संभावना है कि दूसरे प्रहर में बारिश होगी। भारतीय मौसम विभाग के अनुसार आठ और नौ जुलाई को राज्य में कहीं-कहीं भारी से मध्य दर्ज की बारिश होगी। इसके साथ मेघ गर्जन व वज्रपात की संभावना है। इसको लेकर दो दिन के लिए विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। झारखंड में अति कुपोषित बच्चों की होगी पहचान। झारखंड में लगभग 48% बच्चे कुपोषित हैं। इनमें बड़ी संख्या अति कुपोषित बच्चों की है। कोरोना की संभावित तीसरी लहर के आने पर इन बच्चों के प्रभावित होने का खतरा अधिक हो सकता है। वहीं कोरोना के कारण ऐसे बच्चों की संख्या बढ़ भी सकती है। इसे देखते हुए राज्य सरकार ने अति कुपोषित बच्चों की पहचान कर उनका उपचार व उचित प्रबंधन का निर्णय लिया है। बता दें, ऐसे बच्चों की पहचान व उपचार के लिए स्वास्थ्य विभाग तथा महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा संयुक्त अभियान चलाया जाएगा। दोनों विभागों के अपर मुख्य सचिव और प्रधान सचिव ने इसे लेकर सभी उपायुक्तों को संदेश जारी किया है। झारखंड में कोरोना जांच की रफ्तार नहीं होगी कम। झारखंड में कोरोना संक्रमण कम होने के बाद भी राज्य सरकार ने कोरोना जांच की रफ्तार बरकरार रखने का निर्णय लिया है। इसके तहत अभी भी प्रतिदिन औसतन 45 से पचास हजार सैंपल की जांच हो रही है। कोरोना जांच की गति बरकरार रखने के लिए राज्य सरकार ने रैपिड एंटीजन टेस्ट के लिए चार लाख किट तथा आरटीपीसीआर जांच के लिए साढ़े सात लाख किट विभिन्न जिलों को आवंटित किए हैं। विभिन्न जिलों में पॉजिटिविटी रेट के आधार पर जांच किट का आवंटन हुआ है। पुलिसकर्मियों के क्षतिपूर्ति अवकाश के लिए सीएम से मिले स्वास्थ्य मंत्री। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने मुख्यमंत्री Hemant Soren से मुलाकात कर पुलिसकर्मियों की क्षतिपूर्ति अवकाश को फिर से लागू कराने का अनुरोध किया है। बता दें कि Jharkhand police men's association Seraikela Kharsawan के प्रतिनिधिमंडल ने स्वास्थ्य मंत्री से मुलाकात कर पुलिसकर्मियों के क्षतिपूर्ति अवकाश को लागू कराने का अनुरोध किया था। तत्कालीन सरकार ने इस व्यवस्था को बंद कर दिया था, जिससे पुलिसकर्मियों में घोर निराशा थी और उन्होंने स्वास्थ्य मंत्री से इसे पुनः चालू कराने का अनुरोध किया था।
ताकि उनके परिवार को इसका लाभ मिल सके। इस संबंध में सीएम ने स्वास्थ्य मंत्री को आश्वस्त किया है कि इस मामले में जल्द ही सकारात्मक कार्रवाई करेंगे। बारहवीं की प्रैक्टिकल परीक्षा का शेड्यूल जारी। मारवाड़ी कॉलेज में बारहवीं के वैसे विद्यार्थी जो पूर्व में जैक की ओर से जारी शेड्यूल के मुताबिक प्रैक्टिकल परीक्षा में शामिल नहीं हो पाए थे, उन्हें मौका दिया जा रहा है। बता दें, ऐसे छात्रों को कॉलेज की आधिकारिक website Marwari college Ranchi dot A C dot in पर दिए गए शेड्यूल के अनुरूप कॉलेज को रिपोर्ट करने का निर्देश दिया गया है। खूंटी जिला में गरीब विद्यार्थियों को स्मार्टफोन मिलना शुरू। आर्थिक रूप से कमजोर विद्यार्थियों भी अब ऑनलाइन पढ़ाई कर सकेंगे। बता दें, मोबाइल की कमी अब पढ़ाई में बाधा नहीं बन सकेगी। डीजीपी नीरज सिन्हा की पहल पर खूंटी जिला पुलिस ने गरीब विद्यार्थियों को स्मार्टफोन उपलब्ध कराना प्रारंभ कर दिया है। बता दें, इस अभियान की शुरुआत एसपी आशुतोष शेखर ने सोमवार को तोरपा थाना में एक सादे समारोह में विद्यार्थियों के बीच उपकरण वितरण कार्यक्रम का शुभारंभ किया। झारखंड राज्य चिकित्सा परिषद का तीन साल के लिए गठन। झारखंड सरकार ने बिहार मेडिकल एक्ट के तहत झारखंड राज्य चिकित्सा परिषद का पुनर्गठन कर दिया है। इसमें राज्य सरकार की ओर से तीन सदस्य मनोनीत किए गए हैं, जिसमें स्वास्थ्य विभाग के निदेशक प्रमुख सेवानिवृत्त डॉक्टर प्रवीण चंद्रा, रांची कांके के सीआईपी के निदेशक डॉक्टर वासुदेव दास और जमशेदपुर के एसीएमओ प्रभारी डॉक्टर साहिर पाल को मनोनीत किया गया है। झारखंड के दुमका और संथाल परगना में भूकंप के झटके। सात जुलाई के सुबह आठ बजकर पैंतालीस मिनट में पूर्वी और पूर्वोत्तर भारत में भूकंप आया। भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल पर पाँच पॉइंट दो मापी गई है। भूकंप का केंद्र मेघालय के तुरा के पास असम में बताया गया है, लेकिन भूकंप इतना तगड़ा था कि झारखंड के दुमका सहित संथाल परगना के पाकुड़, साहिबगंज, देवघर, गोड्डा और जामताड़ा में भी हल्के झटके महसूस किए गए। हालाँकि इन झटकों से किसी तरह के नुकसान की खबर अब तक नहीं है। बता दें, असम में आए इस भूकंप के झटके बांग्लादेश के सीमावर्ती इलाकों तक महसूस किए गए। झारखंड में पचहत्तर नए केस मिले हैं, जो रांची में पाँच, पूर्वी सिंहभूम इक्कीस, हजारीबाग तीन, बोकारो सात, धनबाद छः, रामगढ़ तीन, कोडरमा दो, देवघर तीन, गुमला चार, लातेहार छः, सरायकेला खरसावां चार, सिमडेगा में तीन, जामताड़ा तीन, साहेबगंज में चार मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या इक्यावन सौ अठारह है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या पाँच सौ बत्तीस है। भारत में पैंतालीस हज़ार छः सौ सड़सठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख चौवन हज़ार आठ सौ पैंसठ है।
झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं। रांची बहत्तर, पूर्वी सिंहभूम चौंसठ, हजारीबाग बारह, बोकारो अट्ठाईस, धनबाद बीस, रामगढ़ आठ, पश्चिमी सिंहभूम बारह, कोडरमा चौबीस, पलामू तेरह, देवघर तीस, गुमला सत्ताईस, गिरिडीह छः, लातेहार उन्नीस, खूंटी पाँच, सरायकेला खरसावां बाईस, सिमडेगा उनासी, गढ़वा दो, लोहरदगा पाँच, चतरा दो, गोड्डा सात, जामताड़ा उनतीस, साहिबगंज बाईस, दुमका चौबीस, पाकुड़ में जीरो मरीज एक्टिव हैं। अभिभावक संघ ने राज्यपाल के नाम भेजा पोस्ट कार्ड। झारखंड अभिभावक संघ की ओर से निजी स्कूलों में फीस वृद्धि के खिलाफ चलाए जा रहे सात वार सात गुहार अभियान के आखिरी दिन बुधवार को राज्यपाल के नाम पोस्ट कार्ड अभियान चलाया गया। संघ के अध्यक्ष अजय राय के नेतृत्व में शहीद चौक के समक्ष मुख्य डाकघर से पोस्ट कार्ड अभियान की शुरुआत की गई। अजय राय ने कहा कि नए राज्यपाल रमेश बैस से अभिभावकों को काफ़ी आशा है कि वे लाखों अभिभावकों की पीड़ा को समझते हुए प्राइवेट स्कूलों की मनमानी पर लगाम लगाने की पहल करेंगे। मोराबादी मैदान पर खर्च होगा साढ़े पाँच करोड़ रुपए। रांची के मोराबादी मैदान का एक बार फिर सौंदर्यीकरण होगा। बता दें, इस बार नगर निगम मोराबादी मैदान के चारों ओर पेवर्स ब्लॉक लगाएगा और लैंडस्केपिंग कर इसे रमणीक बनाएगा। नगर निगम ने इसके लिए करीब साढ़े पाँच करोड़ रुपए का टेंडर निकाला है। निगम के इंजीनियरों ने बताया कि मैदान के चारों ओर साइकिल ट्रैक बनेगा और नाइट मार्केट बनाया जाएगा। खाली स्थान पर सैकड़ों पेड़ लगाए जाएंगे ताकि यह क्षेत्र पूरी तरह हरा भरा बना रहे। प्रधानाध्यापक पद पर प्राथमिक शिक्षकों को प्राथमिकता मिले बंधु तिर्की। पूर्व शिक्षा मंत्री और विधायक बंधु तिर्की ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग की अधिसूचना को स्थगित करने की मांग की है, जिसमें हाई व प्लस टू स्कूलों में प्लस टू स्कूल के शिक्षक को ही प्रधानाध्यापक का प्रभार दिया जा रहा है। झारखंड राज्य के संपूर्ण उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों के शत प्रतिशत विद्यालयों में स्थानीय प्रधानाध्यापक नहीं हैं। ऐसे में विद्यार्थियों के संचालन के लिए प्रभारी प्रधानाध्यापक के लिए एक अधिसूचना स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के सचिव के द्वारा जारी की गई है। इस अधिसूचना में कई तरह की त्रुटियां हैं। जाना इंटरप्राइजेज ने बुधवार से रिम्स कैंटीन की कमान अपने हाथों में ले ली है। बता दें, पहले दिन जाना इंटरप्राइजेज ने मरीजों को सोनपपड़ी खिलाकर मुंह मीठा कराया, उसके बाद नाश्ता परोसा। पहले दिन इस नई एजेंसी ने ग्यारह सौ पैंसठ मरीजों को खाना खिलाया। बता दें, रिम्स कैंटीन के मैनेजर फैसल खान ने बताया कि गुरुवार से मरीजों को स्टील की थाली में खाना परोसा जाएगा। इससे पहले रिम्स में मरीजों को प्लास्टिक की थाली में खाना परोसा जा रहा था। उन्होंने बताया कि स्टील की थाली ऑर्डर की गई है, जो बुधवार की रात तक प्राप्त हो जाएगी। इसके बाद मरीजों को स्टील की थाली में खाना मिलेगा। बता दें, रिम्स में अब मरीजों को सप्ताह में दो दिन नॉनवेज भी परोसा जाएगा।
ब्लैक फंगस से पीड़ित महिला का इलाज नहीं होने पर हाई कोर्ट सख्त। Jharkhand High court के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ में बुधवार को ब्लैक फंगस पीड़ित एक महिला के मामले में मौखिक टिप्पणी करते हुए कहा कि जब सरकार इलाज में मदद नहीं करेगी तो क्या लोग जमीन बेचकर इलाज कराएंगे। अदालत ने सरकार को निर्देश दिया कि पीड़िता का समुचित इलाज कराया जाए। चीफ जस्टिस ने सुनवाई के दौरान कहा कि अगर मेरे पास पैसा होता तो मैं पीड़िता को इलाज में मदद करता। अदालत ने सरकार से पूछा है कि जब ब्लैक फंगस को सरकार ने महामारी घोषित किया है तो वह इससे निपटने के लिए क्या कर रही है। अदालत ने पीड़िता उषा देवी के मामले में सरकार से पूछा है कि उसके इलाज की क्या व्यवस्था की गई है। हाई कोर्ट ने पीड़िता के बेटे गौरव की ओर से लिखे पत्र पर स्वतः संज्ञान लिया है। कोडरमा सांसद annpurna Devi केंद्र में बनी मंत्री। झारखंड के कोडरमा से सांसद annpurna Devi को केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार में मंत्री बनाया गया है। बता दें वह केंद्र में शिक्षा राज्य मंत्री बनाई गई है। शाम उन्होंने बयालीस अन्य नेताओं के साथ मंत्री पद की शपथ ली। बता दें तैंतालीस नेताओं की सूची में annpurna Devi का नाम चौबीसवें नंबर पर था। बता दें कि केंद्रीय मंत्रिमंडल में फेरबदल किया जा रहा है, इसमें annpurna Devi का नाम है। annpurna Devi कोडरमा की सांसद है और भाजपा की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भी। annpurna Devi लोकसभा चुनाव 2019 से पहले राजद छोड़कर भाजपा में शामिल हुई थी। हजारीबाग पुलिस ने वाहन चोरी के अंतर्राज्यीय गिरोह के 10 अपराध कर्मियों को गिरफ्तार किया है। इस गिरोह से हजारीबाग पुलिस आवासीय कॉलोनी से इंस्पेक्टर मंजीत कुमार, इंस्पेक्टर सुदामा दास के स्कॉर्पियो और मुफस्सिल थाना क्षेत्र की पंचशील कॉलोनी से चोरी के स्कॉर्पियो को बरामद किया गया है। वाहन चोरी में इस्तेमाल एक सेंट्रो कार को भी पुलिस ने बरामद किया है। उक्त जानकारी हजारीबाग एसपी कार्तिक एस ने मंगलवार को प्रेस वार्ता में दी। सेवा इंटरनेशनल ने दिए सात वेंटिलेटर। सेवा के क्षेत्र में काम करने वाली राष्ट्रीय संस्था सेवा इंटरनेशनल ने कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर से बचाव की तैयारी शुरू कर दी है। इसके तहत अब तक झारखंड के सात अस्पतालों को राष्ट्र संवर्धन समिति के माध्यम से एक एक वेंटिलेटर निःशुल्क दिए हैं। बुधवार को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के निवारणपुर स्थित प्रांत कार्यालय में आयोजित कार्यक्रम में पाँच वेंटिलेटर दिए गए। ये वेंटिलेटर मयंक मृणाल अस्पताल जमशेदपुर, जीवन रेखा अस्पताल धनबाद, आरपी सेवा सदन गढ़वा, सुधीर अस्पताल देवघर व वंदना नर्सिंग होम हजारीबाग को दिया गया है। धनबाद के नए एसएसपी संजीव कुमार। संजीव कुमार ने बुधवार को धनबाद के नए एसएसपी का पदभार ग्रहण किया है। एसएसपी कार्यालय में निवर्तमान एसएसपी असीम विक्रांत मिंज ने उन्होंने विधिवत पदभार ग्रहण किया। पदभार ग्रहण करने के बाद उन्होंने कहा कि अपराध पर लगाम लगाना, कानून का शासन स्थापित कराना पहली प्राथमिकता होगी। पदभार ग्रहण करने के साथ ही एसएसपी ने सभी पुलिस उपाधीक्षक, इंस्पेक्टर और पुलिस पदाधिकारियों के साथ औपचारिक मुलाकात की।
और धनबाद के विधि व्यवस्था के बारे में भी चर्चा की। धन्यवाद।